हरी sabut moong का यह उपाय आपके जीवन में धन और आपके जीवन में नकारात्मक ऊर्जा से आपको मुक्ति देगा। आज हम मित्रों बात कर रहे हैं इस वीडियो में कि आपके जीवन में यदि या तो धन की समस्या है, नकारात्मक ऊर्जाओं की समस्या है, घर में तंत्र मंत्र की समस्या है, या आप दूसरे प्रकार से कह सकते हो काम में किसी ना किसी प्रकार अड़चन या नजर लग जाती है, इस प्रकार की यदि कोई समस्या है तो sabut moong का यह उपाय आपके जीवन में इन सबसे आपको मुक्ति दिलाएगा। यह उपाय जब भी किया जाएगा सोमवार के दिन किया जाएगा और लगातार 11 सोमवार यह उपाय हमको करना है। इस वीडियो में अंत तक आप देखेंगे तो पूरी प्रक्रिया मैं बताऊंगा किस प्रकार से करना है। लेकिन जब भी आपको यह लगे कि हम सारे प्रयास कर रहे हैं और धन नहीं आ रहा है, या जितना आ रहा है पर्याप्त नहीं हो पा रहा है, या हमारे घर पर किसी ने कुछ किया है या बांध दिया है, हमारे घर पर नजर लग गई है, या हमारे काम किसी न किसी कारण से रुक जाते हैं, तो भी यह उपाय बहुत कारक सिद्ध माना गया है। इस उपाय को सही प्रकार सही प्रक्रिया से करने पर 100% लाभ देखने को आपको मिलेंगे। वीडियो हमारा आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में राधे राधे लिखें। आप हमें लाइक करें, फॉलो करें, सब्सक्राइब करें। राधे राधे मित्रों, स्वागत है ASTRO ASRAM पर। बात कर रहे हैं आज sabut moong के एक ऐसे अमोघ उपाय की जिसको करने से आपके जीवन में एक साथ बहुत सारी समस्याओं से मुक्ति मिलेगी। sabut moong आप जनरली सब्जी में यूज करते हैं, नाश्ते में प्रयोग किया जाता है, लेकिन इसका बड़ा महत्व है पूजा में भी। जब भी sabut moong और भगवान शिव की बात होती है तो ये बहुत प्रकार से आपको लाभ देते हुए दिखता है। अलग-अलग प्रकार से अलग-अलग इसके प्रयोग किए जाते हैं, लेकिन यहां पर जो मैं प्रयोग बता रहा हूं वो आपके जीवन में धन संबंधी समस्या, नजर दोष, तंत्र मंत्र या आपके काम में आ रही रुकावट से संबंधित उपाय मैं बताने जा रहा हूं। आपको यह उपाय सोमवार के दिन करने हैं और लगातार 11 सोमवार यह उपाय करना है। यदि महिला कर रही हैं तो आप अशुद्ध दिनों में नहीं करेंगे, उसके बाद आप इसको कर सकती हैं। क्या करना चाहिए, आपको एक मुट्ठी sabut moong लेना है और अपने आसपास किसी भी शिवालय में चले जाना है जहां पर शिवलिंग हो, और अपनी मनोकामना के साथ कम से कम, जैसे आपने एक मुट्ठी मूंग लिया है तो आप उस प्रकार से शिवलिंग पर छोड़ेंगी कि आप अपनी मनोकामना कम से कम 5 या 7 बार बोल पाएं। 5 बार, 7 बार, 11 बार अपनी मनोकामना जो भी है। अब आपकी मनोकामना धन संबंधित है तो धन संबंधित बोलिए, आपके घर में मनोकामना है कि परेशानी आ रही है कि तंत्र मंत्र किया गया है तो वो बोलिए, आपके घर में नजर दोष या काम से रुकावट है तो आप उस मनोकामना को बोलिए। तो मूंग आप डालते समय शिवलिंग पर आप अपनी मनोकामना बोलेंगे छोड़ते समय। दूसरा, जब भी मूंग आप डालेंगे उसके बाद एक लोटा शुद्ध जल अवश्य उनको अर्पित करेंगे और शुद्ध जल अर्पित करते समय भी अपने मन में मनोकामना बोलेंगे। उसके बाद वहीं बैठकर भगवान शिव का कोई भी मंत्र चाहे आप ओम नमः शिवाय, चाहे आप श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, चाहे नमः शिवाय, इनमें से कोई भी मंत्र 108 बार वहां बैठकर पढ़िए और अपनी मनोकामना बोलते हुए शिवालय से बाहर आ जाइए। यही आपको फिर दोबारा से अगले सोमवार रिपीट करना है। यही अगले सोमवार लगातार 11 सोमवार आपको यह करना है, यानी टोटल मिला के 11 सोमवार आपको करना है। अब आप ये देखेंगे कि जैसे जैसे सोमवार आपके बढ़ते जाएंगे, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, वैसे वैसे आपके जीवन में जो मनोकामना आप बोलकर यह उपाय कर रहे थे, आप देखेंगे कि यह मनोकामना आपकी धीमे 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 पूरी होने लगेगी, यानी कि आपके जीवन में आ रही समस्याएं धीमे धीमे आपके जीवन से जाने लगेंगी। यह उपाय सही प्रकार से सही दिन यदि करते हैं आप, तो कोई भी इसमें संदेह नहीं है कि आपको लाभ मिलने में कोई भी त्रुटि या कोई भी कमी आएगी। यह उपाय सुबह या शाम कभी भी किया जा सकता है, कोई भी महिला कोई भी पुरुष कर सकते हैं। अपने घर या घर से बाहर, अपने शहर, अपने शहर से बाहर कहीं भी यह उपाय किया जा सकता है। वीडियो हमारा आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में राधे राधे लिखें। आप हमें लाइक करें, फॉलो करें, सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। राधे राधे।